इसी तरीके से और भी फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म शो करने वाले कंपाउंड हैं C double bond O H, इसे फॉर्माइल ग्रुप कहते हैं, फॉर्माइल ग्रुप। और ये कैसे कंपाउंड में पाया जाता है? ये एल्डिहाइड्स में पाया जाता है। सी सी ओ सी, इसे ऑक्सो भी कह सकते हैं, कीटोन्स में पाया जाता है। आप ऑटो, ये दोनों को मिलाकर ऑक्सो को या फॉर्माइल को आप कार्बोनाइल भी कहते हैं। ये दोनों भी आपस में सेम जनरल फार्मूला रखते हैं और इनका जनरल फार्मूला जो है वो क्या है, वो अगर आप देखें तो आपको पता लगता है कि जो ये वाले थे C N H two N plus two O होगा जी, C N H two N plus two O होगा और यहाँ पे होगा C N H two N O. ये दोनों को चेंज कर लीजिए जी। पहला जो अल्कोहल और ईथर है वो C N H two N plus two O होता है, जबकि एल्डिहाइड्स और कीटोन्स में C N H two N O होता है। और ये भी क्योंकि इनमें फंक्शनल ग्रुप का डिफरेंस है इसलिए फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म शो कर रहे हैं। फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म ही शो करते हुए कुछ और कंपाउंड भी देखिए। ये कंपाउंड आ गया कार्बोक्सिलिक एसिड, सही है जी। ये कहाँ पाया जाता है? कार्बोक्सिलिक एसिड में पाया जाता है। इसी तरीके से ये सी सी ओ ओ आर आ जाए तो ये एस्टर लिंकेज है। ये दोनों भी आपस में फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म शो कर रहे हैं। यहाँ पे जनरल फार्मूला मिल रहा है C N H two N O two, functional group isomerism होगा यहाँ भी। इसी तरीके से आपके पास जो है वो एक आ जाता है एस एच, इसे कहते हैं थायो अल्कोहल। इसी तरीके से ये कार्बन एस कार्बन आ जाए, इसे कह देते हैं थायो ईथर। ये भी आपस में सेम जनरल फार्मूला रखते हैं। क्या general formula? C N H two N plus two S. और ये कौन से आइसोमर्स हैं? ये भी फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म शो कर रहे हैं। फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म के बाद अब मैं डेरिवेटिव्स पर आ गया। सी ओ सी एल, इसे कहते हैं एसिड हैलाइड। इसी तरीके से सी ओ एन एच टू, इसे कहते हैं अमाइड। इसके बाद आ जाएगा सी एन, इसे कहते हैं सायानाइड या फिर इसे नाइट्राइल भी कह सकते हैं। सायानाइड और नाइट्राइल में फ़र्क देख लीजिए। अगर सी ट्रिपल बॉन्ड एन होगा तो सायानाइड कहेंगे, ट्रिपल बॉन्ड एन होगा तो इसे नाइट्राइल कहेंगे। ये दोनों में फ़र्क है जी, अच्छे तरीके से देखना है। थायो अल्कोहल को मरकैप्टो भी कहते हैं। तो ये कुछ फंक्शन ग्रुप आपके सामने मैंने रखे, आपको पॉसिबल टाइप ऑफ क्वेश्चन बता देता हूँ। इस तरीके से कोई कंपाउंड आ जाएगा लाइक ये।
पूछ लेगा इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप पाया जाता है। आप देखिए कि यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप कौन सा मिल रहा है, सी ओ ओ सी। ये फंक्शनल ग्रुप, ये तो एस्टर लिंकेज होता है, देखकर लगता है शायद कीटोन और ईथर लिंकेज है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसी तरीके से कोई कंपाउंड और दे देगा और पूछेगा कि इस कंपाउंड में कितने फंक्शनल ग्रुप हैं या कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप है, तो यहाँ डबल बॉन्ड भी है, एरीन फंक्शनल ग्रुप भी है। इस तरह बात आ सकती है। काफ़ी सारे फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स की बात कर ली तो एन एच टू को भी देखना चाहिए, ये अमाइन है, डबल बॉन्ड एन एच को के देख लें तो ये इमीन होता है, ठीक है जनाब। अमाइन प्राइमरी, ये प्राइमरी अमाइन है, लेकिन एक ऐसे भी अमाइन हो सकता है जहाँ पे नाइट्रोजन बीच में आ जाए, इसे सेकेंडरी अमाइन कहा जाएगा। सही है जी बात। तो ये चीज़ें हमें देखनी होंगी। अब आ जाते हैं हम, जब बात सारी चल ही आइसोमेरिज्म की रही है तो हमें चेक करना होगा कि आखिर आइसोमेरिज्म कहते किसे हैं। आइसोमेरिज्म जनाब अली याद रख लीजिए एक ऐसा फिनोमिनन होता है इन विच कंपाउंड्स जो हैं उनमें सेम नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, सेम काइंड ऑफ एटम्स होते हैं, लेकिन उनकी डिफरेंट अरेंजमेंट होती है। बस अरेंजमेंट के फ़र्क की वजह से कंपाउंड्स जो हैं वो डिफरेंट हो जाते हैं। इसे कह देते हैं कि ये आइसोमेरिज्म हो गया। अब आइसोमेरिज्म जो है जनाब अली, इसमें आपने देख लेना है कि दो तरह का होता है। एक को कहते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, जिसकी बुनियाद क्या है, डिफरेंस इन स्ट्रक्चर, और दूसरा कौन सा आ जाएगा, जियोमेट्रिक आइसोमेरिज्म। जियोमेट्रिक आइसोमेरिज्म जिसे क्या कहते हैं, सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म भी कहते हैं। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में स्ट्रक्चर चेंज होता है। स्ट्रक्चर चेंज होने के पीछे पांच वजह हो सकती हैं। सबसे पहले तो हो सकता है चेन आइसोमेरिज्म। चेन आइसोमेरिज्म के अंदर वजह क्या बनेगी, difference in chain length. Chain length में फ़र्क आ जाए। मिसाल के तौर पर आप जो है वो ये देखिए, बल्कि एक नेक्स्ट मिला लेते हैं साथ, फिर बात बेहतर बन जाएगी। एक है पोजीशन आइसोमेरिज्म, इसमें होता है difference in position of functional group. ठीक है जनाब। अब ज़रा देखिए, मैं आपके सामने एग्जांपल रख रहा हूँ। मैंने एग्जांपल में आपके सामने अल्काइल हैलाइड मेंशन किया है और ये है एन ब्यूटाइल क्लोराइड, और फिर मैं यहाँ पर एक और कंपाउंड मेंशन कर रहा हूँ, ये है सेकेंडरी ब्यूटाइल क्लोराइड।
एन ब्यूटाइल और सेकेंडरी ब्यूटाइल। अब यहाँ पर देखिए इनमें कौन सा आइसोमेरिज्म है, ये देखने के लिए हमें इनका आईयूपैक नाम रखना पड़ेगा। ये है वन क्लोरोब्यूटेन, ये है टू क्लोरोब्यूटेन। पेरेंट चेन का नाम है ब्यूटेन, पेरेंट चेन का नाम ब्यूटेन, पेरेंट चेन का नाम सेम है, सिर्फ पोजीशन क्या चेंज हो रही है, ये वन आ गई, ये टू आ गई, तो ये पोजीशन आइसोमेरिज्म शो कर रहे हैं। इसके मुकाबले में अगर मैं इस कंपाउंड का एक और आइसोमर बनाता हूँ और वो आइसोमर ऐसे बना लेता हूँ, C H three C H C H three C H two C L. अब इसका नाम देखें वन क्लोरोप्रोपेन, ऊपर वाले का नाम वन क्लोरोब्यूटेन, भाई क्लोरो की पोजीशन तो वन ही है, लेकिन पेरेंट चेन का नाम चेंज हो गया, वहां ब्यूटेन थी वहां प्रोपेन थी, तो आप इसे चेन आइसोमर कह देंगे। तो अगर आईयूपैक नाम में चेन लेंथ फर्क आ रही हो माशाअल्लाह, तो आप उसे कहेंगे वो चेन आइसोमेरिज्म है, और आईयूपैक नॉमेनक्लेचर के अंदर अगर पोजीशन में फर्क आ रहा हो तो आप उसे कहेंगे पोजीशन आइसोमर है। कॉमन नेम को देख के N butyl, secondary butyl, isobutyl को देखकर चेन और पोजीशन आइसोमेरिज्म पता नहीं लगता, सिर्फ और सिर्फ आईयूपैक नामों से ही पता लगता है। चेन और पोजीशन आइसोमेरिज्म के बाद तीसरा आइसोमेरिज्म जो आ रहा है उसे कहते हैं फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म। उस पर कोई खास बात हम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि यहाँ पे होता है डिफरेंस ऑफ फंक्शनल ग्रुप, और मैंने आपके सामने क्लियर कट बता दिया कि थायो अल्कोहल और thio ether functional group isomerism show करते हैं, carboxylic acid ester functional group isomerism show करते हैं, और मैंने बता दिया अल्कोहल और ether functional group isomerism show करते हैं, aldehyde ketone functional group isomerism show करते हैं। तो ये सब के सब जो फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म शो करते हैं इनकी ऑलरेडी डिस्कशन जो है वो हो चुकी है। चौथा टाइप का आइसोमेरिज्म जो है उसे आप कह देते हैं कि ये मेटामेरिज्म है। मेटामेरिज्म के लिए भी हमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जिन कंपाउंड्स को मैंने शो किया कि वो फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म शो करते हैं, लाइक अल्कोहल और ईथर, उनमें से ईथर, एल्डिहाइड और कीटोन उनमें से कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर उनमें से एस्टर, थायो अल्कोहल और थायो ईथर में से थायो ईथर, और इसी तरीके से प्राइमरी अमाइन और सेकेंडरी अमाइन में से सेकेंडरी अमाइन। पांच कंपाउंड जो हैं वो शो करते हैं मेटामेरिज्म। और मेटामेरिज्म में होता है डिफरेंस इन पोजीशन आता है of non terminal functional group. ऐसा फंक्शनल ग्रुप जो कि जिसकी है वो कोने पर नहीं आ सकती, वन पर नहीं आ सकती, उसकी पोजीशन चेंज हो जाती है, यानी कि वो से चेन के अंदर ही चेंज हो रहा होता है, तो उसे आप कह देते हैं कि ये क्या बन जाएगा, मेटामेरिज्म जो है वो बन जाएगा। मेटामेरिज्म कौन से पांच कंपाउंड शो करते हैं जी? ईथर एक, कीटोन दो, एस्टर तीन, थायो ईथर चार, सेकेंडरी अमाइन पांच। यहाँ पर सवाल ये पैदा होगा कि क्या सारे के सारे ईथर या एस्टर या थायो ईथर या सेकेंडरी अमाइन वगैरह या कीटोन वगैरह शो करते हैं मेटामेरिज्म? तो ऐसा नहीं है।
ईथर्स के अंदर मिनिमम चार कार्बन हो तो मेटामेरिज्म आता है, कीटोन्स के अंदर पाँच कार्बन हो तो मेटामेरिज्म आता है, एस्टर्स के अंदर तीन कार्बन हो तो मेटामेरिज्म आता है, थायो ईथर के अंदर चार कार्बन हो तो मेटामेरिज्म आता है और अमाइंस के अंदर भी चार कार्बन हो तो मेटामेरिज्म आता है। मेटामेरिज्म का ये बात बताने का मकसद ये है कि अगर आपको ऐसे एक क्वेश्चन दे दे कि जी ये मेरे पास एक कीटोन है और बताएं कि ये मेटामेरिज्म शो करेगी या नहीं, तो मैंने बता दिया कम से कम पांच कार्बन होंगे कीटोन में तो मेटामेरिज्म आएगा, ईथर में चार, एस्टर में तीन, थायो ईथर में चार और सेकेंडरी अमाइन में भी चार चार कार्बन होने चाहिए मेटामेरिज्म शो करने के लिए। मेटामेरिज्म के बाद आ जाता है जी टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म जो है इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं प्रोटॉन ट्रांसफर। और क्या ये दो मालिक्यूल के दरमियान होता है? नहीं, ये तो विद इन मालिक्यूल होता है। एक ही मालिक्यूल के अंदर प्रोटॉन ट्रांसफर हो जाए तो उसे कह देते हैं टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म की दो एग्जांपल हैं, एक तो अमाइनो एसिड जो हैं वो टॉटोमेरिज्म शो करते हैं, ये देखिए अमाइनो एसिड जो हैं ये टॉटोमेरिज्म शो करते हैं, N H three positive, C R H C O O negative, ये टॉटोमेरिज्म हो गया। इसी तरीके से ये कंपाउंड देखिए, ये जो कंपाउंड है इनोल, इसके अंदर यहाँ से एसिटल्डिहाइड बन जाए। तो मैंने बताया कि कीटो इनोल टॉटोमेरिज्म एक एग्जांपल है इसकी, और दूसरी है कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर जो टॉटोमेरिज्म होता है। दोनों में ही proton transfer within the molecule है, एक मालिक्यूल से दूसरे मालिक्यूल में प्रोटॉन चला जाए तो फिर सिस ट्रांस आइसो, सॉरी में टॉटोमेरिज्म नहीं होता। जियोमेट्रिक आइसोमेरिज्म के अंदर सेम नंबर ऑफ एटम है, सेम काइंड ऑफ एटम्स है, लेकिन डिफरेंट है स्पेशियल अरेंजमेंट। स्पेशियल अरेंजमेंट जो है वो हो जाएगी डिफरेंट, स्पेशियल अरेंजमेंट हो जाएगी डिफरेंट। अब डिफरेंट स्पेशियल अरेंजमेंट जो है इसके लिए दो कंडीशंस हैं जियोमेट्रिक या सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म के लिए। पहली कंडीशन ये है कि मालिक्यूल में कोई रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन जो है वो होनी चाहिए। रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन जी तीन तरह से होती है, तीनों मैं आपके सामने लिख देता हूँ, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड और साइक्लो एल्केन्स वगैरह जो होते हैं। सही है जी, इन सब में रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन होती है। हालांकि साइक्लो एल्केन में सिंगल बॉन्ड है लेकिन फिर भी उनकी रोटेशन फ्री नहीं होती। लाइक साइक्लोप्रोपेन है तो ये बॉन्ड सारे आपस में जुड़े हुए हैं, अब कोई फ्री मूव नहीं कर रहा। दूसरी कंडीशन ये है कि जो एटम्स हैं जिन्होंने रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन की है, जिनके बॉन्ड मूव नहीं कर रहे, उनके साथ डिफरेंट ग्रुप्स अटैच्ड होने चाहिए, different group attach to carbon with restricted रोटेशन। ऐसे कार्बन जिनकी रोटेशन रिस्ट्रिक्टेड है उनके साथ डिफरेंट ग्रुप लगे होने चाहिए। यहाँ से मैं आपके सामने एक मिसाल ले रहा हूँ बात को समझाने के लिए। टू ब्यूटाइन देखिए, टू ब्यूटाइन में कार्बन कार्बन की रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, लेकिन कार्बन जब ट्रिपली बॉन्डेड होगा तो उसके साथ सिर्फ एक ग्रुप अटैच है, कभी भी दो ग्रुप अटैच नहीं हो सकते ट्रिपली बॉन्डेड कार्बन के साथ, इसलिए एल्काइन सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करते। ये बात हमें वाज़े समझनी होगी। एल्काइन सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करते तो फिर सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म कौन शो करता है? या तो एल्कीन या साइक्लो एल्केन। एल्कीन में से वन एल्कीन भी सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करते, यानी कि अगर वन पर ही डबल बॉन्ड है तो वो भी सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करेंगे। अब हमने ये स्क्रूटनी इसलिए कर ली कि ऑप्शंस में अगर कोई वन एल्कीन है या कोई एल्काइन है तो पक्की बात है कि वो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करेंगे। और अगर मैं इस कंपाउंड की बात करूं तो ये जो है ये कब चार पांच बारी आ गया पास पेपर में कि जी यहाँ पे सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म है या नहीं। जी हाँ बिल्कुल है, कार्बन में रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, उसके साथ डिफरेंट ग्रुप अटैच्ड हैं। अब जो सिमिलर ग्रुप सेम साइड पर आ जाएं तो इसे सिस कह देंगे, लेकिन अगर ऐसे हो जाए कि सिमिलर ग्रुप जो है वो अपोजिट साइड पर आ जाएं तो आपने कह देना है कि ये ट्रांस आइसोमर है। इसी तरीके से साइक्लोएल्केन देखिए, साइक्लोएल्केन में अगर यहाँ मिथाइल लगा है कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर दोनों तरफ मिथाइल लगा हुआ है तो अब यहाँ पर इस कार्बन के साथ एक मिथाइल लगा है, इस कार्बन के साथ एक मिथाइल लगा है, इसके साथ भी एक हाइड्रोजन, इसके साथ भी एक हाइड्रोजन, डिफरेंट ग्रुप अटैच हो गए तो ये सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो करेगा। फिलहाल ये सिस आइसोमर है, इसका <clears throat> ट्रांस आइसोमर ऐसे बन सकता है, ये आ गया इसका ट्रांस आइसोमर, इसे सिस कह देंगे, इसे ट्रांस कह देंगे। यहाँ से ये भी याद रहे कि अगर ऐसे कंपाउंड आ जाता है कि एक ही कार्बन के साथ दो मिथाइल लग गए, यानी कि वन वन टाइप का कंपाउंड आ गया, one one two two three three, कोई भी ऐसे नाम आ जाए कि एक ही कार्बन पर दो सब्स्टिट्यूएंट लगे हों तो वो भी सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करेंगे। ये बातें हमें समझने की जरूरत है जी। सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म का ओरिजिन क्या है? रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन। एल्काइन में हालांकि रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन है लेकिन वो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करते। आज की बात फिलहाल यहीं तक थी जी। नेक्स्ट टाइम इंशाअल्लाह हमने फंडामेंटल्स को पढ़कर केमिस्ट्री ऑफ हाइड्रोकार्बन्स पर जाना है।